हेलो बच्चों, तो आज हम लोग देखने वाले हैं Chapter 1 के Question Answer जिसका नाम है Adaptations in Plants। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। नंबर 1 क्वेश्चन दिया है, what is habitat? Habitat क्या होता है? और name the different land habitat, और डिफरेंट लैंड हैबिटेट कौन-कौन से होते हैं। आंसर देखते हैं इसका। The place where plant normally found is called its habitat. ठीक है, ऐसा जगह जहाँ पर बेसिकली क्या होता है, प्लांट्स पाए जाते हैं, उसको हम बोलते हैं हैबिटेट। जैसे desert, hills and mountains are land habitat. चाहे डिजर्ट हो गया, हिल्स हो गए और चाहे माउंटेन्स हो गए, इन सारों को हम लोग बोलते हैं लैंड हैबिटेट। क्वेश्चन नंबर 2 देखते हैं, why desert plant need to store water. यानी जितने भी हम बोल सकते हैं पेड़ पौधे होते हैं जो रेगिस्तान में होते हैं, डिजर्ट में होते हैं, उनको अपने लिए पानी इकट्ठा करके क्यों रखना पड़ता है, वाटर को स्टोर करके क्यों रखना पड़ता है। आंसर देखते हैं इसका। There is hardly any rainfall and little water in present under the ground. यानी वहाँ के जो एरिया होते हैं, जो डिजर्ट होता है, रेगिस्तान होता है, वहाँ पर कभी-कभार ही बारिश होता है, जिसके कारण वहाँ पर जितने भी प्लांट्स होते हैं वही प्लांट्स ग्रो करते हैं जो प्लांट्स पानी को स्टोर करके रख सकते हो। Question number 3, question number 3, how are conifers adapted to their environment. Conifers means क्या होता है, शंकुदार पौधा। यानी जो शंकुदार पौधे होते हैं, जो कांटेदार पौधे होते हैं, वो किस तरह से वहाँ पर उस इन्वायरमेंट में रह पाते हैं, डिजर्ट के इन्वायरमेंट में रह पाते हैं। तो आंसर देखते हैं। This tree are generally tall and straight, many of them have needle like leaves. यानी जो कॉन्फर ट्री होते हैं वो, वो क्या होते हैं, एक ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जिनमें, जिनकी जो हम बोल सकते हैं पौधा होती है वो काफ़ी स्ट्रेट, लंबा होती है, सीधा होता है, ठीक है, और उनके जो पत्ते होते हैं ना, नीडल लाइक लिप्स, मतलब कि उनके जो पत्ते होते हैं वो सुई की तरह होती हैं, मतलब कि चुभने वाले पत्ते होते हैं, उनको बोलते हैं conifer tree. Question number 4 है, how do non green plant obtain food. जो नॉन ग्रीन प्लांट होते हैं उनको अपने लिए भोजन कहाँ से मिलता है। आंसर देखते हैं, they obtain food from other plants. जो, जो नॉन ग्रीन प्लांट्स होते हैं, यहाँ पे स्पेलिंग इससे गलत है, ऑब्टेन होगा, O B T A I N, ठीक है। They obtain food from other plants, ये दूसरे प्लांट से क्या करते हैं, अपने फूड को लेते हैं। Question number 5, what is aquatic plant. Aquatic plant क्या होता है, आंसर देखते हैं। Plant that grow in water are called aquatic plant. ऐसे प्लांट जो पानी में उगते हैं या जो पानी में पाए जाते हैं उनको हम लोग एक्वाटिक प्लांट कहते हैं। जैसे वाटर हाइसिंथ एंड डकवीड, ये दोनों पौधे क्या हैं? ऐसे पौधे हैं जो पानी में पाए जाते हैं, इनको बोलते हैं aquatic plant. Question number 6, what is the difference between a fixed plant and a floating point plant? यानी फिक्स्ड प्लांट और फ्लोटिंग प्लांट में क्या अंतर होता है? फिक्स्ड प्लांट का मतलब ऐसा प्लांट जो जिनकी जो जड़ है वो ज़मीन में जुड़े होते हैं, ठीक है, या ज़मीन में गई होती है। और फ्लोटिंग पॉइंट ऐसे प्लांट होते हैं जो पानी में तैरते हैं। तो चलिए डिफरेंस देखते हैं आंसर। पहले फिक्स्ड प्लांट के बारे में जानेंगे। These plant have a root, यानी फिक्स्ड प्लांट में क्या होती है, इनकी जड़ें होती हैं, which are fixed to the soil, जो मिट्टियों में जुड़ी हुई रहती हैं, at the bottom of the water body, यानी नीचे, ठीक है, ज़मीन में इनकी जो जड़ होती है वो गई रहती है अंदर तक, इनकी रूट रहती है फिक्स्ड प्लांट में। फ्लोटिंग प्लांट में क्या होता है, these plants float on surface of the water. Floating point क्या होता है, ऐसे प्लांट जो पानी के ऊपर तैरते हैं। They are small, light and spongy. ये पौधे कैसे होते हैं, काफ़ी छोटे होते हैं, हल्के होते हैं और स्पॉन्जी होते हैं, ठीक है। तो ये थे difference between fixed plant and floating plant. So I hope आपको वीडियो काफ़ी, अ, हेल्प करेगा आपके एग्जाम में। So thank you so much.